हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे पाव भाजी, वो भी बिना मेहनत के और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। जी हाँ, हमें इसे mash करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और हमने इसमें कोई भी artificial colour नहीं ऐड किया है और हम इसके साथ डबल मस्का पाव सर्व करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम एक कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डालेंगे और एक चम्मच बटर डालेंगे। ये तकरीबन डेढ़ चम्मच हमने बटर डाला है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे और एक बड़ा चम्मच ही अदरक डालेंगे और इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर ब्राउन होने तक भून लेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप ना डालें। और आप देख सकते हैं ये अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे आधी जो हमने शिमला मिर्च जो बिल्कुल बारीक काट ली है और वन थर्ड कप उबले हुए मटर डालेंगे। मटर को हमने दो सीटी आने तक उबाल लिया है ताकि ये बहुत ही अच्छे से उबल गए हैं और ये बहुत अच्छे से पक चुके हैं। हमें इन्हें mash करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब हम इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर डालेंगे जो बारीक कटे हुए हैं और इन्हें भी कुछ देर के लिए पका लेंगे। अब हम इसमें आधा चुकंदर जो हमने कद्दूकस कर लिया है डाल देंगे। चुकंदर से इसकी एक तो न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ जाती है, प्लस इससे बहुत ही अच्छा ब्राइट रेड कलर मिलेगा, जिससे हमें कोई भी artificial colour ऐड करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल लें, और दो बड़े चम्मच पाव भाजी मसाला डालेंगे। यहाँ मैं एम डी एच का पाव भाजी मसाला यूज़ कर रही हूँ। इन्हें कुछ देर के लिए भून लेंगे। ये मसाला अच्छे से भून चुका है बहुत ही। तो अब हम इसमें आलू डालेंगे। ये चार छोटे आलू थे जो हमने उबाल के कद्दूकस कर लिए हैं। इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस मसाले को हमें चार से पाँच मिनट के लिए लगातार चलाते हुए अच्छे से भूनना है। इस तरह से आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भून चुका है। तो अब हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे। अब हम इसी कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डालेंगे और एक चम्मच बटर डालेंगे। अब हम इसमें तीन मीडियम साइज़ के प्याज जो हमने बारीक काट लिए हैं डाल देंगे और इन्हें भून लेंगे। हमें इन्हें ट्रांसलूसेंट होने तक भूनना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने से जो प्याज हैं वो थोड़े जल्दी पक जाते हैं।
आप देख सकते हैं प्याज ट्रांसलूसेंट हो चुके हैं। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर डालेंगे और डेढ़ बड़ा चम्मच पाव भाजी मसाला डालेंगे फिर से। एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो आप ज़रूर इसे डालें। इस मसाले को कुछ देर के लिए अच्छे से भून लेंगे। आप ध्यान रखें कि ये मसाले जले ना। ये हमारा मसाला अच्छे से तैयार हो चुका है तो अब हम इसमें जो हमने आलू का मसाला पहले तैयार करके निकाला था वो डाल देंगे। और अब इन दोनों मसालों को अच्छी तरह से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। ये हमारा पाव भाजी का पूरा मिक्सचर तैयार है। अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा है। अगर आपको पहले से बना के रखना हो तो आप ये मिक्सचर पहले से बना के फ्रिज में रख सकते हैं। हम इसमें बॉइल्ड पानी डालेंगे, कच्चा पानी नहीं डालेंगे। अभी भी ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे। यहाँ मैंने टोटल एक कप पानी का यूज़ किया है। पानी आप या तो गर्म लें या उबला हुआ लें तो बेटर है। हमारी पाव भाजी तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है। आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा इसमें पानी और डाल सकते हैं। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच नींबू का रस डाल देंगे और हरा धनिया डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और पाव भाजी को आप लो फ्लेम पर जितनी ज़्यादा देर पकाएँगे, इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। और हमारी पाव भाजी बन करके तैयार है। अब हम इसमें लास्ट में एक चम्मच बटर और डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे। अब हम अपने पाव सेकते हैं। अब हमने तवे को गर्म कर लिया है, इसके ऊपर एक चम्मच बटर डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और थोड़ा सा पाव भाजी मसाला। इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसके ऊपर कटे हुए पाव रखेंगे और इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे इस तरह से मसाला लगाते हुए। आप चाहें तो इस तरह से हमारे मस्का पाव रेडी हैं, लेकिन अगर हमें इसे डबल मस्का पाव बनाना है तो इस तरह से हम तवे पर ही थोड़ी सी भाजी डालेंगे, जो हमने अभी भाजी तैयार करी है, और उसके ऊपर ये पाव इस तरह से रख देंगे। तो ये भाजी पाव के अंदर अच्छे से लग गई है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो लीजिए, हमारे डबल मस्का पाव तैयार हैं और आप इसे गर्मा गर्म भाजी के साथ सर्व करें और भाजी के ऊपर बटर और नींबू डालें और थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश कर लें और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। और अगर आपने नोटिस किया हो तो हमने इसे mash करने में मेहनत नहीं करी है, क्योंकि हमने इसे, हमने जो आलू लिए थे वो ग्रेट करके लिए थे और जो मटर लिए हैं वो भी अच्छी तरह से बॉईल करके लिए थे, तो हमें इसको mash करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और कम मेहनत वाली है, तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
अब मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching.